उत्तर प्रदेश के पिलीभीज जिले में तीन दिन पहले गन्ने की खेत में मिले युवक के शव के मामले में मुकदमा दर्ज ना होने पर मरतक के बरिजन सैकडों ग्रामीडों के साथ एकत्र होकर जिला धिकारी आवास के बाहर पहुँच गए बड़ी संख्या में ग्रामीडों को जिला धिकारी आवास के बाहर देख कर पुलिस महकमे में हरकंप मच गया आनन फानन में ग्रामीडों को समझा बुझा कर अफसरों द्वारा पुलिस लाइन बुलाया गया जहां ग्रामीडों के हंगामे के बाद सीओ लिमुकमा दर्ज कर जानकारी के मताबिक अमरिया थाना छेतर के अंतरगत आने वाले भगाती पुर्गाउं के रहने वाले पूरन लाल के 52 साल के बैटे रोशन को 25 अगस्त को गाउं के रहने वाले हरवंश लाला राम और देवी दास में फोन कर बुलाया था जिसके बाद यूबक घर नहीं में रोशनलाल का शव बड़ा देखा रटना के जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतक के शव को कबजे मिलेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया परिजनों का आरोप था कि युवक की आँखें भी फूटी हुई है पुलिस का कहना है कि पोस्ट म पुलिस आरोपियों से सांट गांठ कर रही है और वहीं मुकदमा भी दर्ज नहीं कर रही है आपको बता दें कि युवक की मौत के तीन जिन बीट जाने के बाद भी जब अमरिया पुलिस ने परीजनों की तहरीर पर एफायार दर्ज नहीं की तो उसके बाद सोंबार को ब पुलिस विभाग के आला अफसरों ने ग्रामेडों को समझा बुझा कर पुलिस लाइन बुलाया और सियो सदर ने जब अमरिया पुलिस को तहरीर के आदार पर मुकदमा दर्ज करने के निर्देश दिये तब जाकर मुकदमा दर्ज हुआ मामले पर जानकारी देते हुए सियो सदर सतीश शुकला ने बताया योवकी मौत पोस्ट माल्टम में ब्रेन हैम्रिज से होना पाया गया है फिलहाल परीजनों के दौरा दी गई तहरीर के आदार पर पुलिस को मुकदमा दर्ज करने के लिए जड़देशित किया गया है इस ख़बर से जोड़ी कुई तमाम अपडेट्स पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को जरूर तबाएं किया क्लक्टा किल्ने मारा हुआ है वो अजाद किसने भून करका पुलाया है उसकी जाटा लिखा लिए सब उसी ने मट रखिया किसने पुलाया था बोलका है उसका नाम है खर्वाद